हलो हाई नमस्ते लव इन्फानेट चैनल में आप सभी का मैं लक्ष्मी स्वागत करती हूँ ट्विन फ्लेम जर्नी में आप हैं और ये जानना चाते हैं कि मैम रियूनियन के साइन्स क्या हैं रियूनियन देखे सबसे पहले आपका अपने आप से होगा इनर रियूनियन होगा न उसके बाद ही आपका डियम के साथ 3D वर्ल्ड में रियूनियन पक्का होगा अगर आपके अंदर वाकई फुल फेथ है बड़ी इमानदारी के साथ आपने इनवर्क किया है इमेंसली इनवर्क किया है तो जरूर सफल होगा मैं भी आपके लिए दुआ करूंगी चलिए पहले बता देती हूँ कि Twin Flame Journey में reunion के science क्या है तो आपने ये देखना है कि आप अपने Twin Flame है ना वो आप ही कितो अंदर है Divine Masculine इसलिए जब तक ये समझ में नहीं आएगा तब तक आप उन्हें चेज ही करते रहेंगे और वो रन करते रहेंगे तो आपने उन्हें Runner बनाए रखना है ये आपकी इच्छा है होता बहुत मुश्किल है लेकिन नामुम्किन नहीं है तो चलिए बताती हूं पहला sign पहला sign यही है कि आपको एक completeness की feeling आएगी कि yes, I am complete और मुझे Divine Masculine इस 3D World में मिले या ना मिले I am happy I am contented और वो मेरे ही भीतर है Just like Radha Krishna का प्रेम बहुत ही खुबसूरत प्रेम जिसे सच में प्रेम क्याते है प्रेम इन दसंस त्याग मांगता है प्रेम सेक्रिफाइस बट मैं यह नहीं कहा रही कि आप बलिदान चड़ जाएं सूली पे चड़ जाएं ऐसा कुछ नहीं कहा रही है चाहिए इस 3D World में सब कुछ चाहिए reunion भी चाहिए वो मिलता है बट ध्यान रखना होता है अपने लिए दूसरा sign कुछ अच्छा होने वाला है आपके साथ ऐसी feeling आपको आती है Divine Musculine आपके आसपास है वो आपको चू रहे है ऐसा आपको feel होता है Twin के dreams देखना उनको dreams में महसूस करना उनके साथ marriage देखना baby child देखना ये सब signs reunion के हैं आपके चेहरे पर smiling, laughing and बस बहुत कुछ खुशी की excitement बढ़ जाना समझ लीजे बिना बात में जो excitement हो रही है खुशी हो रही है वो आपके reunion की तरफ इशारा कर रहा है जी हाँ बिल्कुल समझ लीजे इसे physically, emotionally and psychologically और telepathically भी आप aligned है आप universe से aligned है ऐसा आपको feel होगा तो समझ लीजे कि reunion बहुत करीब है सच मानिए angel numbers का दिखना dramatically बढ़ जाता है जैसे 1111, 1010 1133, 1122, 1144, 1155 इसका मतलब आप अपनी creative zone में बहुत ही अच्छा चल रहे हैं बहुत अच्छा grow कर रहे हैं financially भी grow कर रहे हैं और आप happy feel कर रहे हैं confidence feel कर रहे हैं यह वाली बात आपके अंदर दिखाई दे रही है तो समझ लीजे कि reunion बिलकुल करीब है साथ ही साथ animals का दिखना, pears में दिखना है ना, इस तरह की science आपको butterfly वगरा दिखना यह सब science आपको मालूम है लेकिन इस तरह से दिखना कि जब आप उसे सोच नहीं रहे हैं और आपने उसके बारे में ने सोचा आप अपने काम में मस्त हैं, मशगूल हैं और आपको लगा है कि यह क्या दिखने लग गया इतने सारी butterflies कैसे और summer season में और कहीं पर मतलब पेड़ पौधे भी नहीं है, फूल भी नहीं है तो भी आपको butterflies flats में कैसे दिख रहे हैं और वो कहते हैं feathers दिखना भी रंग भी रंगे feathers आपके घर पर, आपकी balcony में इवन आपके room में अपने आप ही दिखाई देंगे चाहे room बंद है आप कहेंगे कि हैरान हो जाएंगे कि ये feather आया कहां से तो उन्हें आप collect कर सकते हैं यादों में बसा सकते हैं उनकी collection बना सकते हैं कम सकम एक नई तरह की creativity हो जाएगी आपको reunion के बाद वो चीज़ें याद दिलाएंगे फिर उन्हें collect करना शुरू कर दीजे आपके new skills, new job, new opportunities आप grab करना सीख गए हैं आपको समझ में आने लगा है कि थोड़ा सा risk ले लेते हैं और इसके बाद ये opportunity है risk ले लेते हैं और कुछ नया gain करते हैं उसमें कुछ learning भी होगी yearning भी होगी और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा तो ऐसे अगर स्थिती आपकी है और इवन ये भी हो सकता है कि आपने flat change किया आपने room change किया आपने city change की या फिर आपने country ही change कर ली तो ये change वैसे भी change is everything nothing is permanent over here तो change is अगर आपकी life में हर तरह से positively दिख रहे है इश्वर का आशिरवाद दिख रहा है सपने में dreams में इश्वर दिखाई दे रहे हैं चाहे आप किसी भी धर्म से है आपको मूर्तियां दिखाई दे रही है बात करती या उन में से आपने जैसे लिटरली आपने फूल भी चड़ाया और वो गिर गया है ऐसा भी दिख रहा है तो इस तरह के संकेत आपको दिख रहे हैं या पंडि जी ने आपको माला पहना दी या माला दे दी कि इसे पहन लो तो ये भी साइन है कि आपका अपने आप से रियूनियन है हो चुका है और आपके DM के साथ भी रियूनियन पका लिखा हुआ है तो ये सबी साइन्स थे रियूनियन के आपके अपने Divine Masculine के साथ इस 3D World में हाँ बहुत बार ये पूछा जाता है मैं कौन से साइन बता रहे हूँ आप 3D World के के 5D के 5D में तो आप मिली ही चुके हैं आप अल्रड़ी एक दूसरे के साथ हैं एक दूसरे के साथ आपकी सोल मर्ज हो चुकी है लेकिन इस जीवन में इस तो शरीर जो हम इस धर्ती पर आए हैं तो हमें ये लगता है कि बस अब Divine Masculine के साथ यूनियन हो ही जाए तो ये होगा जरूर मेरा भी धिर सरे आशिरवाद आपके साथ है और आप अपने immense inner work को पिलकुल भी मत छोड़ियेगा डटे रहिए हार नहीं माननी है धन्यवाद नमस्का